हमारे सहयोगी अमित रतूड़ी ने कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष गणेश गोदियाल से खास बातचीत की है। क्या कुछ कहा है गणेश गोदियाल ने, सुनिए आप भी।
इस समय हमारे साथ मौजूद हैं कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष गणेश गोदियाल जी। गोदियाल जी, पहला सवाल मेरा ये रहेगा कि अभी परसों मोदी जी आए थे, कई सारे उन्होंने हमले बोले हैं और कहा है कि जिस तरह से कांग्रेस ने काम नहीं किया uttarakhand में, वो काम हमने बीते कुछ सालों में किया है। किस तरह से आप देखते हैं उनके बयान?
एक तरफ उनके गृह मंत्री कह रहे हैं कि पाँच साल खड्डा भरने के लिए पर्याप्त नहीं था और दूसरी तरफ मोदी जी कह रहे हैं कि उन्होंने पर्वत बना दिए हैं, तो ये दोनों आपस में विरोधाभासी बातें हैं। और सच्चाई ये है कि पाँच साल में खड्डे नहीं, इन्होंने खाइयाँ बना दी हैं uttarakhand में। आज विकास की जिस ओर हम दृष्टि दौड़ाएं, चाहे फिजिकल डेवलपमेंट की बात हो, उनमें सड़कें हैं, उनमें पेयजल सुविधाएं हैं, उनमें हॉस्पिटल्स हैं, उनमें स्कूल्स हैं, उनमें सड़क निर्माण है, तमाम चीज़ों पर भारतीय जनता पार्टी की वर्तमान सरकार बुरी तरह फेल हुई है। और प्रधानमंत्री जी का यहाँ आना, मैं समझता हूँ प्रधानमंत्री जी के रूप में नहीं, वो भारतीय जनता पार्टी के नेता के रूप में आए थे। और उस मंच से, जिस मंच को उन्होंने सरकारी नाम दिया कि भाई सरकारी कार्यक्रम है, वो सरकारी मंच से विपक्षी दलों पर प्रहार करने के अलावा, विपक्षी दलों पर अपने मन की भड़ास निकालने के अलावा उन्होंने कोई काम नहीं किया। जिन योजनाओं का उन्होंने जिक्र किया वो पूर्व में कांग्रेस की स्वीकृत योजनाएं थी। मोदी जी को ऑनगोइंग प्रोजेक्ट के रूप में वो योजनाएं हाथ में मिली और ठीक है, ऑनगोइंग प्रोजेक्ट थे, वो काम हुए आगे, लेकिन उसका श्रेय उन्हें बिल्कुल नहीं जाता है, वो पूर्व की कांग्रेस की सरकारों को उसका श्रेय जाता है। दूसरा, उन्होंने जो आर्थिक गलियारे की बात की, उस आर्थिक गलियारे का uttarakhand को क्या फ़ायदा जिसका निन्यानवे प्रतिशत भाग उत्तर प्रदेश में हो। तो उत्तर प्रदेश को फ़ायदा पहुंचाने की उनकी योजना है और नाम uttarakhand का Dehradun उसमें जोड़ दिया, इसलिए नाम uttarakhand का हो गया। हम सब समझते हैं, uttarakhand का आदमी सब समझता है, uttarakhand का पढ़ा लिखा व्यक्ति सब बातें समझता है। दो शब्द गढ़वाली भाषा में बोल देने से लोगों के जो दिक्कतें हैं वो हल नहीं हो जाती। दो शब्द गढ़वाली में बोलने से महंगाई कम नहीं हो गई है। दो शब्द गढ़वाली में बोलने से बेरोज़गारी समाप्त नहीं हुई है। जिस काम के लिए उन्हें चुना गया था वो काम नहीं हुए। काम इसलिए चुना गया था कि बेरोज़गारी समाप्त हो, महंगाई कम हो, डेवलपमेंट हो, इन सब चीज़ों के लिए उन्हें चुना गया था। तो वो सब चीज़ें नहीं हुई और वो सब चीज़ों के ऊपर दो शब्द गढ़वाली के और एक भली सी कविता बोल के आ, वो अगर चाहते हैं कि लोग इसको समझ लेंगे तो ऐसा नहीं है। और उनकी कविता के दो पंक्तियाँ छूट गई थी जिसको मैं पूरा कर देता हूँ, और वो पंक्तियाँ ये थी कि वो चले, वो देश बेचने आए थे, हम uttarakhand नहीं बिकने देंगे।
विधायक अध्यक्ष जी, एक सवाल ये है कि गैरसैंण की हम बात करें तो पहले सत्र गैरसैंण में हो रहा था, ग्रीष्मकालीन राजधानी घोषित भी किया गया था, लेकिन अब सत्र जो है Dehradun में होने जा रहा है। इस चीज़ को किस तरह से देखेंगे?
हमने पहले ही कहा है कि ये सरकार <laughs> दो साल पहले की अगर मेरी फेसबुक की पोस्ट को आप देखें तो मैंने ये लिखा था कि हमारे समय में हमने टेंटों में रहकर गैरसैंण में सत्र आयोजित किया और पक्के भवन बनाए, और अफसोस की बात है कि उन पक्के भवनों में बैठने में इस वर्तमान सरकार को ठंड लग रही है। ये सरकार पहाड़ नहीं चढ़ सकती है। ये गैरसैंण ग्रीष्मकालीन राजधानी बात करने वाली सरकार वहाँ दो दिन सत्र नहीं चला सकती, राजधानी की तो बात ही छोड़िए। इनकी इच्छा शक्ति से ये उम्मीद नहीं की जा सकती कि ये पहाड़ों का हित रखते हों, uttarakhand का हित रखते हों, और ये काम कांग्रेस ही करेगी।
राहुल गांधी का दौरा भी है, सोलह तारीख को आ रहे हैं, कितनी जोश है कांग्रेस के अंदर और क्या कुछ रहने वाला है?
बहुत अच्छा होगा। राहुल गांधी जी की यहाँ सभा है। राहुल गांधी जी हमारे पूर्व सैनिक और शहीद परिवारों को सम्मानित करने यहाँ पर आ रहे हैं और खुशी की बात है हमारे लिए कि वो एक प्रायोजन के साथ आ रहे हैं। सोलह दिसंबर का जो दिन है वो भारत की सेनाओं के लिए ऐतिहासिक दिन है, हमारे विजय का दिन है, पाकिस्तान पर निर्णायक जीत का दिन है और उस जश्न को मनाने के लिए हमारे राष्ट्रीय नेता uttarakhand आ रहे हैं कांग्रेस की, हमारे लिए खुशी की बात है।
धन्यवाद। तो ये थे हमारे साथ कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष गणेश गोदियाल जी। साफ तौर पर कहना है कि मोदी जी का जो दौरा रहा uttarakhand में वो सिर्फ चुनावी जुमलेबाजी रहा है। उन्होंने जो वादे किए थे वो uttarakhand की जनता के साथ उन्होंने पूरा नहीं किया है। साथ ही साथ उन्होंने गैरसैंण में सत्र जो आयोजित हो रहा था उसको कैंसिल करने पर भी कटाक्ष साधा है और राहुल गांधी के दौरे को लेकर स्पष्ट कहा है कि राहुल गांधी का जो दौरा है वो कहीं ना कहीं ऐतिहासिक दौरा रहेगा। Dehradun से वीडियो जर्नलिस्ट अनुज के साथ अमित रतूड़ी, devbhoomi news.
अगर आप हमें फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे फेसबुक पेज को लाइक करें, यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। uttarakhand की तमाम छोटी बड़ी खबरों को जानने के लिए बने रहें हमारे साथ।